आज Sri Raghunandan Thakur तिरुभाव तिथि महोत्सव के उपलक्ष्य में कुछ हम उनका स्मरण करेंगे। जय जय श्री चैतन्य जय नित्यानंद जय द्वैत चंद्र जय गौर भक्त वृंद। जय जय श्री चैतन्य जय नित्यानंद जय द्वैत चंद्र जय गौर भक्त वृंद। जय जय श्री चैतन्य जय नित्यानंद जय द्वैत चंद्र जय गौर भक्त वृंद। ओम अज्ञानतिमिरन्धस्य ज्ञानांजनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्री गुरुवे नमः। नमः ओम विष्णुपादाय कृष्णप्रेष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदांत स्वामिनिति नामिने। नमस्ते सारस्वती देवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादी पाश्चात्य देश तारिणे। जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्तवृंद। हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। तो आज गौड़ीय वैष्णव के लिए अत्यंत पवित्र दिवस है। हमारे इस ब्रह्मध्व गौड़ीय वैष्णव संप्रदाय के अंतर्गत विशेष कुछ आचार्य, विशेष गौर पार्षदों का तिरुभाव तिथि महोत्सव को मनाया जा रहा है, जिसमें प्रमुख रूप से आज गौर पार्षद में भगवान श्री चैतन्य महाप्रभु के भक्तों में Sri Raghunandan Thakur, जो अत्यंत विशेष स्थान भी रखते हैं, उनका तिरुभाव दिवस है। और साथ ही में श्री वंशीदास बाबा जी महाराज का भी तिरुभाव दिवस है। तो देखते हैं, दो, दो विषय तो हो, होना पूर्ण संभव नहीं है, तो एक विषय को ही भली भांति हम समझने का प्रयास करेंगे। तो जिस तरह से श्रीमद् भागवत भी इस बात को कहता है, नष्ट प्रायेषु अभद्रेषु नित्यम भागवत सेवया भगवती उत्तम श्लोके भक्तिर्भवति नैष्ठिकी। भक्ति में निष्ठ होने के लिए, भक्ति में स्थित होने के लिए आवश्यक है कि नित्यम भागवत सेवया। और उसी के अंतर्गत srilprabhupad जी इस बात को बतलाए हैं कि किस तरह से ग्रंथ भागवत और व्यक्ति भागवत दो होते हैं और दोनों का ही सेवन अति आवश्यक है।
भागवत में, मतलब भक्ति में पूर्णतः निष्ठा की स्थिति को प्राप्त करने के लिए। तो उसी के अंतर्गत मैं सुन रहा था परम पूज्य श्रील भक्ति आश्रय वैष्णव महाराज जी से, वो इस बात को कह रहे थे कि ऐसे जो भगवान के महान भक्त हैं और उन महान भक्तों में विशेष रूप से गौर पार्षद जो गौर चरणाश्रित है, इन इनकी यदि महिमा को श्रवण किया जाए तो कृष्ण के भक्तों की महिमा को श्रवण करने से श्री कृष्ण की भक्ति में निष्ठा सुदृढ़ होती है। वैसे ही गौर पार्षद भगवान श्री चैतन्य महाप्रभु का आश्रय भक्तों की महिमा का श्रवण करने से गौर निष्ठा सुदृढ़ होती है। भागवत को भागवत को हम पढ़ रहे हैं, भागवत का श्रवण कर रहे हैं, तो श्री कृष्ण की निष्ठा जैसे सुदृढ़ होती है, वैसे ही गौर भक्तों की यदि महिमा को सुनते हैं हम, श्री चैतन्य महाप्रभु के परिकरों की महिमा को श्रवण करते हैं, तो वह हमारी भगवान श्री चैतन्य महाप्रभु की निष्ठा इसको सुदृढ़ करता है। तो उसी के अंतर्गत श्री चैतन्य महाप्रभु के विशेष भक्तों में से नवद्वीपवासी है, नवद्वीप में जो भक्त रहते हैं, वैसे नीलाचल में कई भक्त रहते हैं, वैसे श्री चैतन्य महाप्रभु के प्रमुख भक्तों का एक समूह विशेष से श्रीखंड, श्रीखंड कहा जाता है। तो श्रीखंड में जो वास करते थे श्री चैतन्य महाप्रभु के भक्त, उन्हीं में प्रमुख रूप से बतलाया जाता है कि यहाँ जहां पर आप मुकुंद, रघुनंदन ठाकुर और नरहरि सरकार, ये तीन नाम जो प्रमुख रूप से सुनते हैं। तो, तो नरहरि सरकार, मुकुंद और वासुदेव, तीन भाई थे जिनकी विशेष से श्रीखंड वासियों की विशेषता लगभग के भक्त जानते होंगे। श्रीखंड वासियों की विशेषता क्या थी? उनकी विशेषता थी गौर अनन्य निष्ठा जिसको कहा जाता है, या जिसको कहा जाता है गौरगत प्राण, कि श्री चैतन्य महाप्रभु के प्रति बहुत विशेष प्रेम था और इतना अत्याधिक प्रेम था श्री चैतन्य महाप्रभु के प्रति कि वे सदा सर्वदा, अब उसका मुझे प्रमाण मैं ढूंढ रहा था, मिला नहीं, परंतु मैं जो सुन रहा था वहां पर तो बतला रहे थे कि श्रीखंड वासी भक्तों की विशेषता क्या है, उन्होंने अपने जीवन में श्री कृष्ण का कीर्तन कभी किया ही नहीं।
<laughs> हालांकि हम कीर्तनीय सदा हरि कहते हैं, कृष्ण के नाम का सदा कीर्तन करना चाहिए, परंतु श्रीखंड वासियों की विशेषता क्या थी? श्रीखंड वासी कृष्ण के नाम का कीर्तन नहीं करते थे। श्रीखंड वासियों की नरहरि सरकार आदि की विशेषता क्या थी? इस नरहरि सरकार के विषय में हम जानते हैं, चैतन्य भागवत में इसका वर्णन है। नरहरि सरकार की विशेषता क्या थी? नरहरि सरकार एक विशेष भक्त जिनका वर्णन किया जाता है, जो भगवान श्री कृष्ण चैतन्य महाप्रभु जो भक्त अवतार के रूप में आए, उन श्री चैतन्य महाप्रभु के सम्मुख ही श्री चैतन्य महाप्रभु के नाम का और महिमा का कीर्तन करते थे। अन्य कोई भक्त यदि करे तो श्री चैतन्य महाप्रभु अपने कानों पर हाथ रख लगा लेते थे, श्री चैतन्य महाप्रभु स्थान का परित्याग कर देते थे, कभी अपने महिमा को सुनते नहीं थे। परंतु नरहरि सरकार कोई किसी जिसको तो विशेष मतलब अधिकार प्राप्त था कि वो श्री चैतन्य महाप्रभु के सामने गौर कीर्तन करते थे। और उन्हीं की जो प्रसिद्ध एक प्यार भी है ना, भजन भी आता है, मन रे कह ना गौर कथा, वहां पे कहते शयने गौर स्वपने गौर गा गौर नयने तारा, जीवने गौर मरणे गौर गौर गलार हारा। जहां पर कहते शयने गौर स्वपने गौर गौर नयने तारा, कि श्री चैतन्य महाप्रभु गौर हरि के प्रति इतना अधिक प्रेम, इतना अधिक प्रेम था उनका कि गौर हरि को छोड़कर और कोई कीर्तन करते नहीं थे। शयने स्वपने नयने कहा गया, जीवने मरणे, जीवने गौर मरणे गौर गौर गलारहार, यार माझा रे गौर राखिया विरले बसिया रह। मैं अपने हृदय में श्री चैतन्य गौर हरि को विराजमान करूंगा और फिर अन्य किसी कोई चर्चा न करते मन में श्री गौर हरि का जो सुंदर रूप लावण्य है उसको चिंतन करूंगा। गौर विहने नावांची पाप राणे गौर करेची सार। क्या कहा यहाँ पे कि वास्तविक गौर को छोड़कर और किसी को मैं अपने जीवन में स्वीकार ही नहीं करूंगा। गौर गमन गौर गठन गौर मुखेर हासी, गौर प्रीति गौर मूर्ति हियाय रहल पाशी। कि गौर हरि का गमन, जैसे हम कहते हैं ना मधुराधिपति अखिलम मधुरम में गमनम मधुरम, तो वैसे गौर गमन गौर गठन, गौर हरि का जो गमन है, गौर हरि की जो स्वभाव है, गौर मुखेर हासी, श्री गौर हरि का जो स्मित हास्य है, गौर प्रीति गौर मूर्ति, तो गौर हरि के प्रति जो प्रेम और गौर हरि का जो मूर्ति मतलब गौर हरि का जो रूप है, यही मेरे हृदय में सदा सर्वदा विराजमान रहे। गौर शब्द गौर संपद जहां रही आय जागे, नरहरि दास तार चरणे सतत शरण मागे। तो गौर शब्द वास्तविक जिसके हृदय में सदा सर्वदा स्पंदन होते रहता है, गौर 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 गौर। और गौर संपद, गौर जिसके जीवन की संपत्ति है, जिनके हृदय में गौर स्फुरित होते हैं, वास्तविक ऐसे भक्तों के चरणों का मैं आश्रय लेता हूं। तो क्षमा चाहते मैं यह श्रीखंड वासी शब्द जब मुझे स्मरण हुआ तो मैं तो ऐसे ही श्रीखंड वासी थे। और इसीलिए हम देखते हैं कि जब भगवान जगन्नाथ जी की रथ यात्रा उत्सव होता था और भगवान जगन्नाथ जी की रथ यात्रा के समय भगवान श्री चैतन्य महाप्रभु अपने भक्तों को लेकर जब कीर्तन करते थे तो श्री चैतन्य महाप्रभु सात टोलियों में विभाजन करते थे और सात टोलियों में चैतन्य महाप्रभु आदेश थे भगवान जगन्नाथ जी को प्रसन्न करने के लिए कीर्तन करो। तो अन्य सभी टोलियां तो जो है श्री कृष्ण के नाम का कीर्तन करती थी और एक टोली थी संकीर्तन टोली जिसके अंदर प्रमुख नरहरि सरकार रघुनंदन ठाकुर रहते थे, वह केवल गौर नाम का कीर्तन करते थे। और चल रही है जगन्नाथ जी की रथ यात्रा और उसमें गौर नाम का कीर्तन हो रहा है, जय सचिनंदन गौर हरि। जब श्री चैतन्य महाप्रभु ये देखते, चैतन्य महाप्रभु कहते यहाँ पर कृष्ण के नाम का कीर्तन करो, बोले हम कौन नहीं जानते कृष्ण कौन है, ऐसे उनकी अनन्य प्रेम था। तब श्री चैतन्य महाप्रभु क्रुद्ध हो जाते। चैतन्य महाप्रभु क्या करते थे कि सात टोलियों में जैसे बताया था, चार टोलियां आगे रहती थी भगवान जगन्नाथ जी के सामने और दो टोलियां बगल में रहती थी, और एक टोली ये जो श्रीखंड वासी के जो भक्त है इनको जगन्नाथ जी के रथ के पीछे कीर्तन के लिए भेजा जाता था। जगन्नाथ जी के सामने ऐसा कीर्तन मत करो, तुम सुनते नहीं हो। आप ऐसे कल्पना करें भगवान जगन्नाथ जी की रथ यात्रा चले, रथ के पीछे आपको कीर्तन करने कहा जाए तो, परंतु इनको इसी में आनंद था, हम कुछ भी हो जाए हम गौर हरि के नाम को नहीं छोड़ेंगे, ऐसा इनका विशेष प्रेम था। तो ऐसे जो भक्त हैं केवल इन, तो ऐसे श्रीखंड वासियों में प्रमुख रूप से बतलाया जाता है मुकुंद नरहरि वासुदेव थे, और उनमें से जो मुकुंद है उनके पुत्र वे है रघुनंदन ठाकुर। तो रघुनंदन ठाकुर की ऐसे कथा प्रसिद्ध है, परंतु विशेष रूप से मैंने विचार किया कि प्रमुख जो शास्त्र के आचार्य के जो वचन है उनको ही हम आधार रखकर यदि स्मरण करें, उसमें बहुत विशेष भाव को भी रखा गया है। तो श्री रघुनंदन ठाकुर के विषय में जिस तरह से बतलाया जाता है, गौड़ गणोद्देश दीपिका के अंतर्गत वर्णन आता है। व्यूहस्तृतीय प्रद्युम्न प्रिय नर्म सखो अभवत, चक्रे लीलाय साहाय्यं यो राधा माधवयो माधवयोर्व्रजे श्री चैतन्याद्वैत तनु स एव रघुनंदन। तो यहाँ पर गौड़ गणोद्देश दीपिका में वर्णन किया है कौन है ये रघुनंदन ठाकुर। तो व्यूह स्तृतीय प्रद्युम्न, तो भगवान का ही स्वरूप, भगवान का विस्तार आध्यात्मिक आकाश में, परव्योम में, वैकुंठ में जो होता है चतुर्व्यूह के रूप में, नारायण संकर्षण, वासुदेव संकर्षण, प्रद्युम्न और अनिरुद्ध, तो उसी के अंदर तृतीय व्यूह कहा गया। तृतीय व्यूह कौन है? प्रद्युम्न। तो वे ही प्रद्युम्न जो तृतीय व्यूह है, वे ही प्रद्युम्न जो कामदेव के स्वरूप है, वे प्रद्युम्न जो भगवान श्री कृष्ण के प्रथम पुत्र है, वे ही प्रद्युम्न श्री कृष्ण की लीला में श्री कृष्ण के विशेष सखा, जिनको यहाँ पर वर्णन किया गया नर्म सखा, जो अत्यंत कृष्ण को प्रिय ऐसे सखा है, नर्म सखा शब्द जहां पर वर्णन, तो वो ही प्रद्युम्न द्वारका में, तो वैकुंठ में है वे प्रद्युम्न के रूप में तृतीय व्यूह है, वे द्वारका में श्री कृष्ण के पुत्र के रूप में प्रद्युम्न है, और वो श्री कृष्ण की लीला में राधा माधव और व्रजे, तो राधा माधव की व्रज की लीला में सहायता करने के लिए नर्म सखा के रूप में जो प्रकट हुए हैं वे ही, तो तीन शब्द ध्यान रखिए, तृतीय व्यूह है, द्वारकाधीश के पुत्र श्री कृष्ण के पुत्र है, और राधा माधव की व्रज लीला में सखा सहायता करने के लिए नर्म सखा के रूप में जो प्रकट हुए हैं वे ही, अब अगला शब्द क्या है, श्री चैतन्याद्वैत तनु स एव रघुनंदन। और गौर लीला में जिन्हें कहा गया श्री चैतन्य अद्वैत तनु, जिनके शरीर में और चैतन्य महाप्रभु के शरीर में भेद नहीं।
ये शब्दों पर ही अगर रुक कर विचार किया जाए, क्या इनकी कौन सी ये किस स्तर के है ये? तो रघुनंदन ठाकुर के लिए कहा जा रहा है कि श्री चैतन्य अद्वैत तनु स एव रघुनंदन। तो ऐसे रघुनंदन ठाकुर जो चैतन्य महाप्रभु से अभिन्न देह जिनको कहा गया है। तो इन्हीं रघुनंदन ठाकुर के विषय में वर्णन आता है कि रूप से रघुनंदन ठाकुर मुकुंद जो राजवैद्य थे, उनकी माता का नाम तो वर्णन नहीं किया गया है, परंतु मुकुंद दास जो राजवैद्य थे, जिनकी विषय में चैतन्य चरितामृत में वर्णन किया गया है। तो एक तो इनके जो क्या कहेंगे आप, बड़े भाई ना, ताऊ जी, तो ताऊ जी हुए नरहरि सरकार ठाकुर, उनके विषय में तो हम थोड़ा उनकी गौर अनन्य निष्ठा को देखा। और मुकुंद के विषय में कहा जाए तो मुकुंद का भी साधारण प्रेम नहीं था। बाह्य राज्य वैद्य इहा करे राज सेवा, अंतरे प्रेम इहार जानिबेक केवा। तो ये राजा के राज वैद्य पुरोहित जैसे कहते हैं, राजवैद्य थे, एकदम फैमिली डॉक्टर थे, राजा के डॉक्टर थे, ये वैद्य थे, करते थे बाह्य राजवैद्य का, बाहर से राजवैद्य थे, करे राज सेवा, राजा की सेवा करते, तो अंतरे प्रेम इहार जानिबे केवा, परंतु हृदय अंतर में इतना अधिक प्रेम था। तो मैं ये शब्द पढ़ रहा था, तो कोई अगर मेडिकल हॉस्पिटल में कोई डॉक्टर भी रहता है, वहां भी अपने हृदय में श्री कृष्ण के प्रेम को धारण करके रख सकता है। और वहां पे प्रसिद्ध जो एक लीला को हम सुनते हैं श्री चैतन्य चरितामृत में, जिसका उल्लेख आता है कि किस तरह से एक समय वहां जो राजा थे, जो बादशाह थे, उनकी चिकित्सा करने के लिए मुकुंद गए थे। और क्या देखा कि मुकुंद के राजा के समीप उनका एक सेवक था, और सेवक क्या करता, मोर पंख दे रहा था। तो केवल मोर पंख को देखकर श्री कृष्ण के रूप गुण लीला स्फुरित हो गए, और ऐसा अष्ट सात्विक विकार आया कि वहीं पर मूर्छित होकर गिर पड़े। सभी पूछने क्या हो गया, क्या हो गया, वैद्य ही यहाँ पर मूर्छित हो रहे हैं, तो अन्यों का कैसे इलाज करेंगे। हम्म। तो ऐसे ही यहाँ मुकुंद थे, और मुकुंद के पुत्र के रूप में रघुनंदन आए हैं। तो है मुकुंद के पुत्र, परंतु जब श्री चैतन्य महाप्रभु ने पूछा है यहाँ प्रसिद्ध जो चैतन्य चरितामृत का ही उक्ति है, खंडेर मुकुंद दास श्री रघुनंदना श्री नरहरि ए मुख्य तीन जन। कविराज गोस्वामी कह रहे खंडेर मतलब श्रीखंड में तीन मुख्य जन, तीन मेन भक्त थे गौरहरि के, कौन? मुकुंद दास, श्री रघुनंदन और श्री नरहरि। तो प्रतिवर्ष जब नीलाचल में चातुर्मास के समय भगवान जगन्नाथ जी रथ यात्रा के समय समस्त बंगाल के भक्त जाते, उनमें ये श्रीखंडवासी भक्त भी जाते थे। और जब वहां पर वे मिलते थे भगवान चैतन्य महाप्रभु से, तो श्री चैतन्य महाप्रभु ने ये प्रश्न पूछते थे, मुकुंद दासेर पूछे शचीर नंदना, तुम्ही पिता पुत्र तुम्हार रघुनंदन। तो मुकुंद दास को श्री चैतन्य महाप्रभु पूछ रहे कि तुम पिता हो और आपके पुत्र रघुनंदन है, और किवा रघुनंदन पिता तुम्ही तार तनय, निश्चय करिया कह या उक संशय। तो पहला कहा कि तुम पिता हो और रघुनंदन तुम्हारे पुत्र है, या फिर रघुनंदन तुम्हारे पिता है और तुम उनके पुत्र हो, मुझे संशय हो रहा है, कृपया इस बात को बतलाइए। श्री चैतन्य महाप्रभु पूछ रहे हैं। और तब वहां पर मुकुंद क्या कहते हैं, मुकुंद कहे रघुनंदन आमार पिता हय, आमी तार पुत्र एई आमार निश्चय। क्या कहे मुकुंद ने? मुकुंद ये कह रहे कि वास्तविक रघुनंदन मेरे पिता है और मैं उसका पुत्र हूं, यह निश्चित रूप से मैं आपको बताता हूं। आमा सबार कृष्ण भक्ति रघुनंदन हैते, अतएव पिता रघुनंदन आमार निश्चय निश्चय। कि वास्तविक मुझसे श्रेष्ठ जो कृष्ण भक्ति है वो रघुनंदन के पास है। रघुनंदन की भक्ति को देखकर मैं प्रेरित होता हूं, इसलिए जो हमें भक्ति में प्रेरित करता है वास्तविक वह हमारा पिता है। इस तरह का भाव यहाँ पर है। सुनी हर्ष कहे प्रभु कहिले निश्चय, यहाँ हैते कृष्ण भक्ति से ही गुरु है। तो यहाँ पर श्री चैतन्य महाप्रभु सबसे प्रमुख सिद्धांत बतला रहे हैं, कौन गुरु है कौन पिता है। शब्द क्या है? चैतन्य महाप्रभु हर्षित हुए हैं और कहते हैं निश्चित रूप से बात को जान लो, क्या यहाँ हैते कृष्ण भक्ति, जिसके द्वारा आपको कृष्ण की भक्ति प्राप्त होती है, जिसके द्वारा आपकी कृष्ण भक्ति पुष्ट होती है, जिसके द्वारा आप कृष्ण भक्ति में प्रेरित होते हैं, से गुरु है।
जो आपको कृष्ण की भक्ति में पुष्ट करता है, कृष्ण की भक्ति प्रदान करता है। वास्तव ये कितनी सिंपल डेफिनेशन है गुरु शब्द की चैतन्य महाप्रभु। यहाँ है ते जिसके द्वारा होती है कृष्ण भक्ति, जिसके द्वारा श्री कृष्ण की भक्ति प्राप्त हो, वह वास्तविक गुरु है। तो पूरा आगे बहुत प्यार है, परंतु सभी यहाँ पर मैं पहले विचार किया था प्रेजेंटेशन, परंतु अन्य सेवा के रहते मैं उसे यहाँ पर सभी प्यार प्रस्तुत नहीं कर पाऊंगा, परंतु फिर भी आप सुन सकते हैं। तो ऐसे ही रघुनंदन थे जिसके विषय में श्री चैतन्य महाप्रभु, तो प्रश्न आता है क्यों ऐसी विशेष इनकी भक्ति थी? तो वहां बतलाया जाता है कि रघुनंदन हालांकि संपूर्ण श्रीखंड वासियों में गौर अनन्य निष्ठा थी, परंतु साथ ही में मुकुंद जो थे, मुकुंद दास, इनके ही परिवार में लगभग तीन पीढ़ियों से कहा जाता है विशेष रूप से भगवान श्री कृष्ण की विशेष सेवा अर्चना की जाती थी। और उनके प्रमुख जो कई पीढ़ियों से जो चले आ रहे थे वे ठाकुर जी भगवान थे श्री गोपीनाथ जी, जिनका आप यहाँ भी दर्शन कर पा रहे हैं मेरे पीछे। तो उनके विषय में ही बताया था कि ये जब अत्यंत बाल्य अवस्था में थे, बहुत छोटे थे, तभी से ये बहुत ध्यान से देखते थे कि पिता कैसे सेवा करते हैं, पिता भगवान को कैसे श्रृंगारित करते हैं, भगवान की आरती कैसे करते हैं। विशेष रूप से ये srilprabhupad जी इस प्रकार के हमें संस्कार या संस्कृति प्रदान की है कि कैसे माता पिता ने अपने बच्चों को यह प्रारंभिक जीवन से विशेष रूप से निसंदेह नाम कीर्तन के युग का सहारे नाम जप के प्रति प्रेरित करना चाहिए, परंतु भगवान के साथ एक व्यक्तिगत संबंध स्थापित करने के लिए आचार्य के द्वारा यह अनुमोदन किया गया है। श्री चैतन्य महाप्रभु पांच भक्ति के अंगों को जो रखे हैं उसमें श्रद्धया श्री विग्रह अर्चन या श्री विग्रह सेवन को रखा गया है पंचांग भक्ति में। श्रील जीव गोस्वामी की टीका को श्रीमद् भागवत के अंतर्गत srilprabhupad छठे स्कंद में वर्णन की है, जहां पर जब prabhupada जी एक तात्पर्य में कहते हैं कि देखा जाए तो कलयुग में नाम संकीर्तन ही सर्वस्व है, परंतु और वहां पर विशेष से prabhupada जब तात्पर्य लिख रहे थे उस समय का वर्णन किया कर रहे prabhupada जी, जब वृंदावन धाम में कृष्ण बलराम की प्राण प्रतिष्ठा हो रही थी, और srilprabhupad जी वहां पर कहते कि यहाँ कृष्ण बलराम की प्राण प्रतिष्ठा हो रही है और वास्तविक यहाँ पर हमारे सब सभी भक्त मिलकर हरिनाम संकीर्तन कर रहे हैं। हरिनाम संकीर्तन ही उस प्राण प्रतिष्ठा की विधि के लिए पर्याप्त है।
तथापि prabhupada कहते हैं, चूंकि लोक विचार करते हुए विशेष रूप से अन्य जितने ब्रजवासी जन हैं वे शायद इसे मान्यता इसको मान्य न करे, इसलिए हम अन्य विधियों को भी, जो पांचरात्रिक विधि है, इसको भी साथ में कर रहे हैं। हमारे लिए वास्तविक इतना ही पर्याप्त है। फिर आगे विशेष बात कहते हैं prabhupada जी यहाँ पर, जहां तक मुझे स्मरण है कि श्री जीव गोस्वामी की टीका को ही उद्धृत करते prabhupada जी वहां कहते हैं कि हालांकि नाम संकीर्तन ही पर्याप्त है, तथापि फिर भी भगवान श्री कृष्ण के नाम के प्रति प्रीति प्राप्त करने के लिए भी, भगवान श्री कृष्ण के साथ संबंध को जागृत करने के लिए, एक तो नाम के प्रति प्रीति प्राप्त करने के लिए, भगवान के साथ एक व्यक्तिगत संबंध को स्थापित करने के लिए, भगवान के प्रति सेवा भाव को विकसित करने के लिए, इंद्रियों की भोग प्रवृत्ति का नाश करने के लिए अति आवश्यक है कि नियमित रूप से भगवान की अर्चना को भी किया जाए। srilprabhupad हम देखते हैं संपूर्ण जगत में जहां पर भी हरिनाम संकीर्तन को प्रचार किया, सबसे प्रमुख रूप से वह सर्वप्रथम विग्रह को भी स्थापित किया। वहां पे अन्य और एक बात prabhupada बताते हैं कि किसी भी साधक को सतोगुण में स्थित करने के लिए भी तो प्रारंभ, तो इसका एक मतलब एक गलत अर्थ यह भी ले लिया जाता है जब हम कहते हैं कि सतोगुण में स्थित करने के लिए, इंद्रियों की भोग प्रवृत्ति को नाश करने के लिए, सेवा प्रवृत्ति को जागृत करने के लिए, नाम में थोड़ा प्रेम जागृत करने के लिए विग्रह की आराधना करनी चाहिए। और फिर भागवत में वर्णन किया गया कनिष्ठ मध्यम उत्तम का, तो जो कनिष्ठ होते हैं वो केवल विग्रह में ही श्री कृष्ण को देखते हैं। तो इन शब्दों को जब पढ़ते हैं तो कहीं मन में विचार आ जाता है कि केवल कनिष्ठ अधिकारी के लिए ही भगवान की सेवा है। यह एक गलत भाव है। मैं विशेष से परम पूज्य भक्ति चैतन्य स्वामी महाराज जी से श्रवण कर रहा था एक समय जब हम वृंदावन में थे, और वहां पर उन्होंने एक बात बताई तो मुझे स्मरण हुआ कि विशेष रूप से आप देखेंगे कि स्वयं श्री चैतन्य महाप्रभु नाम संकीर्तन को ही वैसे जोर दिए है, परंतु नाम संकीर्तन है श्री चैतन्य महाप्रभु सदा सर्वदा भगवान जगन्नाथ जी का दर्शन करते थे। जगन्नाथ जी के प्रति, टोटा गोपीनाथ के प्रति उनका विशेष प्रेम भाव रहता था, उनके बिना वो नहीं रह पाते थे। और जब श्री चैतन्य महाप्रभु वृंदावन जाकर लौट कर आए तो श्री चैतन्य महाप्रभु सदा सदा प्रसाद गिरिराज जी की शिला को रखते थे, जो कि आगे चलकर उन्होंने रघुनाथ दास गोस्वामी को दी, तो गिरिराज जी की शिला है। और फिर श्री चैतन्य महाप्रभु के जितने परिकर हुए, रूप सनातन, जीव गोस्वामी, गोपाल भट्ट गोस्वामी, इन्होंने भी सदा सर्वदा नाम संकीर्तन, विशेष से नाना शास्त्रों का अध्ययन और उनका फिर संकलन करना, वह कार्य किया। परंतु प्रमुख रूप से प्रत्येक आचार्य ने उस जब प्रेम की अवस्था को प्राप्त किया जहां पर वो नित्य लीला में प्रवेश होते थे, परंतु साथ में वो विग्रह की नित्य सेवा करते थे।
तो यह एक विशेष बात मैं कहना चाहता था यहाँ पर। तो ऐसे श्रीमन महाप्रभु के अलग अलग भक्तों ने अलग अलग प्रकार के गुणों को प्रकाशित किया। उसमें विशेष रूप से कहा जाता है रघुनंदन ठाकुर की विशेषता क्या थी? रघुनंदन ठाकुर जीवन के प्रारंभ से ही उसका भगवान के प्रति एक विशेष आकर्षण था। वो जब सेवाओं को देखते थे भगवान की, किस तरह से श्रृंगार होता है, तो वहां पर चैतन्य चरितामृत में वर्णन किया गया है। रघुनंदे रघुनंदेर कार्य कृष्णेर सेवना, कृष्ण सेवा बिना इहार अन्य नाही मन। कविराज गोस्वामी क्या कह रहे हैं? रघुनंदनर रघुनंदनेर कार्य, रघुनंदन का क्या कार्य था? श्री कृष्ण के जो अर्चना है, श्री कृष्ण के विग्रह की सेवा को करते थे। कृष्ण सेवा बिना इहार अन्य नाही मन, प्रारंभ से ही मन में और कोई दूसरा भाव रहता नहीं था। तो उसी को बहुत सुंदर जो हमारे का आचार्य एक होकर गए उद्धव दास, उन्होंने पयार में लिखा है। वो पयार पूरा प्रस्तुत करना चाहता था, परंतु क्षमा चाहता हूँ मैं उसे पूरी तरह से तैयार नहीं कर पाया। फिर केवल हम उसको गान कर लेते, कथा तो लगभग जानते हैं। तो उसी को हम यहाँ पर आप ध्यान से श्रद्धापूर्वक श्रवण करेंगे तो बहुत सुंदर वचन है। प्रकट श्रीखंडवास नाम श्री मुकुंद दास, धरे सेवा गोपीनाथ जानी। श्रीखंड में श्री मुकुंद दास थे जो गोपीनाथ की सेवा को गेला कोन कार्यांतरे, सेवा करी बार तरे, श्री रघुनंदने डाकी आनी। तो वहां पता था कि श्री मुकुंद दास गोपीनाथ जी की सेवा करते थे श्रीखंड में रहते हुए। और एक समय क्या, राजवैद्य है वो, तो डॉक्टर कई बार इमरजेंसी में किसी का स्वास्थ्य बिगड़ जाता है तुरंत बुलाया जाता है डॉक्टर को, और फैमिली डॉक्टर को तो तुरंत कॉल पर बुलाया जाता है। तो एक समय जब कुछ राजा के या उनके परिवार में किसी अस्वस्थता हुई, तुरंत वहां पर आदेश प्राप्त हुआ। तो नियम से सेवा होती थी, और जब सेवा मुकुंद दास करते थे तो कहा जाता है कि दूर से ही केवल देखते थे ये। अब अर्चना तो सामने हो रही है, आरती हो रही है, वहां देख लेते, परंतु एक बात होती है, जब भोग लगता था उस समय पर्दा बंद हो जाता था। अंदर भोग लगता कैसे, ये ये विधि उनको पूरी तरह से पता नहीं थी। इतना पता था आरती हो रही है, श्रृंगार जब हो रहा है, फिर भगवान को चंदन आदि अर्पण करते, वो सब सेवा उन्होंने आंखों से देखी थी। भोग लगाने वाली सेवा को आंखों से देखा नहीं था नन्हे से बालक ने, परंतु देखते रहता था, गोपीनाथ जी को देखता था बहुत अच्छे से श्रद्धा के साथ में। तो एक समय बतलाया जाता है, गेला कोन कार्यांतरे सेवा करी बार तरे। अब अचानक जाना पड़ा, परंतु भगवान की सेवा का जो नियम होता है, सेवा नियम को खंडित नहीं करना चाहिए।
तो वहां पर बतलाया जाता है कि अब मुकुंद ने विचार किया कि नरहरि सरकार को कहा जाए वासुदेव, परंतु इनकी इतनी गौर निष्ठा है कि तो कृष्ण की अर्चना को भी उतना अधिक नहीं मानते हैं, तो कृष्ण की सेवा कहाँ करेंगे? इतना गौर प्रेम में डूबे हुए नरहरि सरकार ठाकुर कहाँ वो श्री कृष्ण की सेवा करें? तो क्या किया जाए? तो मन में विचार आया, अपनी पत्नी से कहा कि नन्हा से बालक है, इसी कहो सेवा कर लीजिए। तो श्री रघुनंदन ने डाकी आनी, रघुनंदन को पुकारा है और कहा, घरे आछे कृष्ण सेवा यत्न करे खवा इबा, एत बलि मुकुंद चलीला। तो घर में श्री कृष्ण की सेवा है, हे रघुनंदन, और यत्न करे खवाइबा, तो यत्न पूर्वक अच्छी तरह से ठाकुर जी को भोजन कराना। और इतना कहकर मुकुंद चले गए हैं। पितार आदेश पाइया सेवा सामग्री लैया, गोपीनाथेर सम्मुख आईला। क्या कहा गया? पिता का आदेश जब प्राप्त हुआ है तो सेवा की सामग्री को लेकर वे आए हैं, गोपीनाथ के सम्मुख आ गए। और यह वास्तविक निश्चल जब भाव है और श्रद्धा यदि पूर्ण हो, प्रतिमा नाही तुम्ही साक्षात ब्रजेंद्र नंदन। साधक दोष में बतलाया जाता है दो दोष हो जाते हैं। कौन सा एक दोष तो ये होता है कि जिसको सहज या कह सकते हैं कि तुरंत श्री कृष्ण के साथ एकदम सामान्य मनुष्यवत व्यवहार आदि करना, की अपनी अवस्था को न जानते तुरंत भगवान के साथ उतना पूर्ण आदर, जिसको कहते हैं एव एंड रेवरेंस कहा जाता है, उसके साथ सेवा न करना, वो एक दोष हो जाता है। दूसरा दोष क्या होता है कि जब नियम से सेवा की जाती है, नियम से सेवा करते हैं, हम नियम को इतना धारण कर लेते हैं कि वास्तविक नियम के प्रयोजन को भूल जाते हैं। जैसे भागवत में भी वर्णन किया जाता है, पश्यन्ति ते मे रुचिराणि अम्ब प्रसन्न पश्यन्ति ते मे रुचिराणि अम्ब प्रसन्न वक्त्र अरुण लोचनानि रूपाणि दिव्यानि वरप्रदानि साकं वाचं स्पृणियां वदन्ति। भगवान कपिल देव माता देवहूति से जब कहे, और वहां पर इस बात को विश्व से कहा गया कि भक्त जो नित्य नियमित रूप से श्रद्धा से सेवा करते हैं, श्री कृष्ण उनके साथ आदान प्रदान करते हैं।
और वो भक्त अनुभव करता है, पश्यन्ति ते मे रुचिराणि अम्ब। तो इसका बहुत सुंदर भाव बताया कि हे अम्बा, हे माता, जो मेरे भक्त होते बहुत अच्छी तरह सेवा करते हैं, सेवा करते करते मेरे प्रति एक विशेष भाव को जागृत करते हैं। और फिर मेरी जिस तरह से नाम अपराध का प्रयोजन क्या है, हम सदा सर्वदा कहते हैं नाम अपराध का प्रयोजन है कि जब नाम के प्रति अपराध को आप टालते हैं तो नाम व्यक्ति है, यह अनुभूति होने लगती है। वैसे ही जब सेवा अपराध का प्रयोजन क्या होता है, कई प्रकार के सेवा अपराध को रूप गोस्वामी वर्णित की है। सेवा अपराध का प्रयोजन यह है कि विग्रह के रूप में साक्षात श्री कृष्ण एक व्यक्ति है, इसका अनुभव हो, तो उसके लिए यह सेवा अपराध आदि होते हैं कि बहुत ध्यान दिया जाता है। तो अंततः श्री कृष्ण एक व्यक्ति, जैसे हम सुनते हैं श्रील prabhupada जी कई बार इस्कॉन के मंदिर में आते थे, prabhupada जी देखते थे और क्या कहते थे, today Krishna is smiling, today Krishna is dancing, Shri Krishna प्रसन्न है, आज श्री कृष्ण नृत्य कर रहे हैं। तो तुरंत भगवान के स्वरूप को देखकर भगवान किस मूड में है, तो कई बार हम सुने भी कुछ इस्कॉन भक्तों से देखते हैं जो नियमित रूप से बहुत भगवान की सेवा करते हैं और प्रतिदिन भगवान का श्रद्धा के साथ जब दर्शन आदि करने लगते हैं। ड्यूटी दर्शन एक होता है कि मंगला आरती में भगवान के सामने दो मिनट खड़े हो गए, फिर श्रृंगार आरती में, उसको जनरली ड्यूटी दर्शन कहते हैं। परंतु उसके उपरांत भी भगवान को अगर दर्शन किया जाए और भगवान का बहुत श्रद्धा से दर्शन किया जाता है, क्रमशः कभी कभी बहुत लोग कहते हैं भगवान आज खुश दिख रहे हैं, भगवान आज नाराज दिख रहे हैं। केवल एक भावुकता नहीं, ऐसे अनुभव भी भक्त करते हैं। तो साधक दोष क्या होता है कि जब विग्रह की हम सेवा करते हैं, विग्रह व्यक्ति है और व्यक्ति के रूप में आदान प्रदान करते हैं। मुझे रूप से विशेष रूप से स्मरण हो रहा है रघुनंदन ठाकुर की कथा एक समय परम पूज्य जयपताका स्वामी महाराज कहते हैं, Krishna is ready to reciprocate, are you ready? भगवान आपके साथ सही में आदान प्रदान करना चाहते हैं, आपकी तैयारी क्या है? हम क्या करते हैं, भगवान के सामने बहुत बड़ी राजभोग की थाली लेकर जाएंगे और रख देते हैं और भगवान को भोग लगाते, प्रार्थना करते, नमो ब्रह्मण्य देवाय सब प्रार्थना करेंगे और मन में क्या विचार है, अब भगवान को भोग लगाया, भोग लगाने के बाद क्या होगा, राजभोग की पूरी की पूरी थाली हम लेकर जाएंगे और महाप्रसाद का वितरण करेंगे। ऐसा मन में भाव है कि आज राजभोग की थाली रखे, आज कृष्ण पूरा खाएंगे हमारे। तो वहां पर जब पता कहते अगर आप सही में अगर संकल्प लेंगे, सही में अगर मन में दृढ़ श्रद्धा होगी, श्री कृष्ण ग्रहण करते हैं। तो यहाँ पर बताया गया है कि पिता का आदेश प्राप्त करके गोपीनाथ के सम्मुख आए। श्री रघुनंदने अति वयक्रम शिशुमती खाओ बोले कांदीते कांदीते। श्री रघुनंदन जो है शिशुमती कहा गया यहाँ पर। उद्धव दास क्या है, शिशुमती मतलब निश्चल मन है। कहा कि भगवान को खिलाओ, यत्न करे खवाई बा, ये शब्द था ना, अच्छे से खिलाना गोपीनाथ जी को। तो अंदर की तो सेवा कभी देखी नहीं थी। उसने कहा कि सही में मेरे पिताजी बैठ के खिलाते होंगे और गोपीनाथ जी खाते होंगे। उसने कभी देखा नहीं प्रसाद ट्रांसफर होते हुए सभी कि पूरा प्लेट पूरा आ रहा है। तो उसने श्री रघुनंदन अति वयक्रम शिशुमती खाओ बोले कांदीते कांदीते। तो खाने को कह रहे तो बाकी सब सेवा तो ठीक थी, अब खाने को कह रहे तो खा नहीं रही है। तो भयभीत हो गए और जोर जोर से रोने लगे। तो ये, और तब कहा जाता है कि बहुत अधिक बार कहा गया, इसको तो विस्तार से कभी हम सुनते हैं, और बार बार कि तुम्हें खाना ही होगा, तुम्हें खाना होगा, तुम्हें खाना होगा, बहुत कहा। और उसका वह जो एकदम सरल भाव को देखा है, तो भगवान सरल भाव को तुरंत ही ग्रहण कर लेते हैं। तो वहां पर कहा गया है, कृष्ण से प्रेमेर वशे नाराखिया अवशेषे सकल खाइला अलक्षीते। उसके प्रेम के वशीभूत होकर कृष्ण ने सब कुछ खा लिया, ना राखिया अवशेष, ये शब्द है। खाते तो हमेशा है कृष्ण, परंतु इस बार प्रकट रूप से श्री कृष्ण को ने ग्रहण किया है और कुछ अवशेष बचा ही नहीं। आसिया मुकुंद दास कहे बाल केर पाश, प्रसाद नैवेद्य आन देखी। मुकुंद दास आए बालक को लेके आओ महाप्रसाद लेके आओ। शिशु कहे नाथ सुन, सकली खाइल पुन, अवशेष कछु नहीं राखी। शिशु कह रहे हे पिताजी सुनिए, गोपीनाथ तो सब कुछ खा लिए, कुछ तो बचा ही नहीं। सुनी अपरूप है न विस्मित हृदय पुनः। तो हृदय एकदम विस्मित हो गया, ऐसे कैसे हो सकता है। बार बार मन में विचार आने लगा है, तो क्या किया जाए। तो एक दिन पुनः उन्होंने कहा मुकुंद से कि नर रघुनंदन कहा फिर से तुम भो-, भोजन अर्पण करो। तो सुनी अपरूप है न विस्मयित हृदय पुनः, आर दिन बाल के कहिया, सेवा अनुमति दिया, बाड़ीर बाहिर हैया, पुनः आसी रहे लुकाइया। अग-, अगले दिन कहा कि आज तुम फिर से खिलाना, और खुद बाहर चले गए। बाड़ी र बाहिर हैया, बाड़ी के बाहर चले गए और पुनः आसी रहे लुकाइया, और परंतु बाहर से जाने को कहा, परंतु छुपकर वो देखने लगे।
और क्या देखा? श्री रघुनंदन अति हैया हरिशमती गोपीनाथे लाडू दिया करे। रघुनंदन अत्यंत हर्षित है कि मुझे पुनः श्री कृष्ण को आज भोजन खिलाने का अवसर प्राप्त हो रहा है, और बहुत प्रेम से गोपीनाथ को लड्डू दिया। और गोपीनाथ करे, कर मतलब हाथ में, गोपीनाथ के हाथ में लड्डू दिया है। खाओ खाओ बले घना अर्धिक खाईते है ना। जो खाओ खाओ कहा तो गोपीनाथ खाने लगे, और गोपीनाथ ने आधा जब खा लिया, खाओ खाओ बले घना अर्धिक खाईते है ना, समय मुकुंद देखी द्वारे। उसी समय मुकुंद द्वार पर आ गए और उन्होंने देख लिया कि गोपीनाथ जी खा रहे हैं। ये खाइल रहे हैं ना आर ना खाइल पुनः। जितना खाना था खा लिया, अब देखा कि मुकुंद सामने आ गए तो गोपीनाथ फिर वापस स्थिर हो गए, अब नहीं खाया। ये खाइल रहे न है न आर ना खाइल पुनः, देखिया मुकुंद प्रेमे भोर। तो मुकुंद जो है प्रेम से भर गए हैं। नंदन करिया कोले, अपने बेटे को एकदम गले लगा लिया। कोले मतलब गले लगाना। नंदन करिया कोले गद गद स्वर बोले, नयन वरिषे घन लोर। तो गदगद उनका कंठ अवरुद्ध हो गया है, नयनों से धारा बह रही है। धन्य हो मेरे पुत्र। अद्यपि श्रीखंडपुरे, आज भी श्रीखंड में, मेरी इच्छा है वैसे मैं अभी तक यात्रा में श्रीखंड नहीं गया हूँ, शायद वर्धमान जिला के समीप। अद्यपि श्रीखंडपुरे अर्ध लाडू आछे करे, आज भी वहां पर, यहाँ पर आप देख रहे जो विग्रह मेरे पीछे, वे श्री चैतन्य महाप्रभु के, श्री चैतन्य महाप्रभु के निकट एक छोटा सा विग्रह है, वह वास्तविक गोपीनाथ जी है कहा जाता है। तो कहते हैं आज भी उन गोपीनाथ जी के पास में आधा लड्डू रखा गया है, आधा लड्डू है और वो गोपीनाथ के हाथ में कहते हैं। तो विग्रह भी ऐसे छोटे है, होगा ऐसा छोटा लड्डू होगा हाथ में। जैसे लड्डू गोपाल के रूप में तो कृष्ण लड्डू रखते ही है, परंतु ये गोपीनाथ जो त्रिभंग ललित है इनके हाथ में लड्डू है। अद्यपि श्रीखंडपुरे अर्ध लाडू आछे करे, देखे यत भाग्यवान जने। तो जो भाग्यवान है वो देख पाते हैं कि गोपीनाथ के हाथ में लड्डू है। श्री रघुनंदन यारे लाडू खवाइला, तार देखी मने महाकौतुक बाड़ीला। तो ऐसा रघुनंदन का बहुत सुंदर वर्णन किया है। ओह सॉरी, टाइम is over. तो ऐसा बहुत सुंदर ये एक ही प्रसंग है, दूसरा और एक प्रसंग ऐसे था कि कैसे रघुनंदन विशेष रूप से जब अभिराम आते हैं, रघुनंदन, अभिराम ठाकुर रघुनंदन की परीक्षा लेने के लिए आए। वे अभिराम जो यदि किसी वैष्णव को प्रणाम कर ले, किसी भक्त को दंडवत प्रणाम किया और उस भक्त के हृदय में यदि किंचित मात्र कोई भौतिक इच्छा हो जाए, उसी क्षण बोले उस भक्त की मृत्यु हो जाती थी। भयभीत होते थे अभिराम ठाकुर के केवल दंडवत से भक्तगण। और उस समय कि रघुनंदन नन्ना सा बालक था, इसकी जब लीला को सुना अभिराम ठाकुर के मन में विचार आ गया मैं दंडवत करूंगा। और उस समय कहा जाता है कि सब उनके माता पिता को छुपा रहे थे <laughs> कि अभिराम के सामने न आए, परंतु अंततः तो बताया जाता है जहां पर ये थे, कहते हैं नुपुर कुंड, जहां तक मुझे स्मरण है, वहां पर ये रघुनंदन थे और वहां पर गए अभिराम, और अभिराम ने प्रणाम किया और अभिराम ठाकुर ने जब प्रणाम किया रघुनंदन को कुछ भी नहीं हुआ। संपूर्ण वैष्णव समाज में ये बात प्रसिद्ध हो गई। एक तो उनका प्रेम भगवान के प्रति और उनके हृदय में किंचित मात्र इस संसार की कोई कामना नहीं। और उस समय का रघुनंदन बहुत सुंदर नृत्य किया अभिराम ठाकुर के साथ में, और उनके चरणों का नुपुर जब टूट कर जो दो कोस दूर गिरा है महाप्रभु के, तो वहीं पर नुपुर कुंड प्रसिद्ध है। तो ऐसे रघुनंदन की बहुत सारी बहुत सुंदर लीला है। केह कहे श्री रघुनंदन प्रीत यार, जन्मे जन्मे श्री कृष्ण चैतन्य वशतार। कैसे रघुनंदन ठाकुर की प्रेम है कि जन्म जन्मांतर चैतन्य महाप्रभु उनके वश में हो जाते हैं। केह कहे कि दयाल श्री रघुनंदन, प्रतिदिन ही न दुख जनेर जीवन। तो रघुनंदन का प्रेम ऐसा है कि गौर हरि उनके वशीभूत होते हैं। और गौर रघुनंदन ठाकुर के हृदय में करुणा कैसी है, दीनहीन दुख जनेर जीवन, दीनहीन सभी के प्रति उनके हृदय में दया भाव रहती। और कैसा उनका दैन्य, यह कहे कि दैन्य विनय नाई आना। और दीनता इतनी है, इतनी उच्च कोटि भक्ति, परंतु अत्यंत दैन्य। तो केह कहे रघुनंदन प्रीति, केह कहे कि दयालु रघुनंदन। तीसरी बात कही, केह कहे कि दैन्य विनय नाई नाई है ना, इतना दैन्य है कि और किसी में नम्रता हो ही नहीं सकती। और केह कहे कंदर पे प्राय शोभा ये ना, और यह तो प्रद्युम्न है तो साक्षात कामदेव जितने सुंदर थे यह रघुनंदन ठाकुर। तो ऐसे बहुत सुंदर और भी कुछ बातें का वर्णन किया गया है, तो समय का अतिक्रमण हो चुका है, क्षमा चाहते हैं। हरे कृष्णा। श्री रघुनंदन ठाकुर तिरुभाव तिथि महोत्सव की जय, अनंत कोटि वैष्णव वृंद की जय। पूरा प्रसंग है। यहाँ पर लड्डू तो दिख नहीं रहा है, <laughs> बांसुरी बहुत बड़ी दिख रही है। तो ऐसे रघुनंदन ठाकुर के चरणों में प्रार्थना करते जैसे उनका प्रेम श्रद्धा श्री चैतन्य महाप्रभु के प्रति और भगवान की सेवा के प्रति थी, वैसे हम में भी, हम भी उस भावना से युक्त होकर भगवान की सेवा कर सके। हरे कृष्णा।
और साथ ही वंशीदास बाबा जी का तिरुभाव, तो उनके भी चरणों में प्रणाम करते हैं। श्रील वंशीदास बाबा जी तिरुभाव तिथि महोत्सव की जय।
श्रीमान शेष प्रभु की जय। तो बहुत बहुत धन्यवाद प्रभु जी, इतने महत्वपूर्ण तिथि और दिवस पे हमें प्रभु जी ने कथा का रसपान करा। साथ ही में जो गोपीनाथ के विग्रह पीछे आप दर्शन कर रहे हैं, बहुत ही मधुर विग्रह है ये, और ये वही विग्रह है जिन्हें स्वयं रघुनंदन ठाकुर ने अपने हाथों से भोग लगाया है और खिलाया है, और उनके अश्रु वर्ष और प्रेम वर्ष होके प्रभु ग्रहण भी किए थे। तो हम सभी भक्त मिलके एक बार हरे कृष्ण महामंत्र का उच्चारण करके श्रीमान शेष प्रभु का हृदय पूर्वक आभार व्यक्त करते हैं। तो प्रभु जी ने आज ये इतना महत्वपूर्ण जो दिवस है और इसमें जो एक सिद्धांत प्रभु जी ने स्थापित किया, डीटी वर्शिप के विषय में काफी कुछ भ्रांत धारणाएं होती है, तो उसके विषय में प्रभु जी ने जो विस्तार पूर्वक हमें कथा सुनाई है, इसलिए प्रभु जी का हम हृदय पूर्वक आभार व्यक्त करते हुए उनके चरणों में हरे कृष्ण महामंत्र का उच्चारण करके प्रभु जी से पुनः प्रार्थना करेंगे कि भविष्य में भी हमें अपना संग सानिध्य देते रहे। तो आइए सभी हरे कृष्ण महामंत्र का उच्चारण करके श्रीमान अनंत शेष प्रभु का हृदय पूर्वक आभार व्यक्त करते हैं। हरे कृष्णा हरे कृष्णा कृष्ण कृष्णा हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। पुनः पुनः धन्यवाद प्रभु जी। हरे कृष्णा।